अभी चौकिदावगर और जमीर पर पैसे वेर सभी जमीर आगए लांट परसाद ने दिल्ली के जनतर वह जोगा फुर्ण अभी तो हमारी जवानी 85 बंस के दिनुमर में चल रही है कर सकता हूं लेकिन आप से कहना चाहता हूं कि जो भारा नहीं है भारा उसे जिसमें बहुती रस्थार नहीं नहीं है पत्थर है जिसमें तो जाती का प्यादर नहीं साथियों इनका समाज को ज्यान आज बहुत जुरी भी है यह लनाई बानी शीता राम जैपाल सिंग कर्सब चौदी लालत अमसाथ के नितित में इंद्रा गांजी से स्लू ही थी चौहत्तर में मोट्ट बैकोड क्लासर्स कमीशन हमने बैठवाया था अब जमाने में सफर नहीं हो पाया अपने ही लोग जब गद्दार निकल जाएगे अठर्श हो करके रिपोर्टर नहीं नहीं रहेंगे जब अपने गद्दार ही करेंगे तो आपका भी सफर नहीं होगे आपका आप पर जोश में हैं लेकिन मैं आज ये कहने आया हूँ आए सी आई डी के लोगों और अन्य जो सरकार के दाफ़ाल है रट्टर एस्पी से लेकर पुलिस वालों मैं आपके माद्दम से कहना चाहता हूँ इस बुढ़े से 14 लाज़ता पसान निशात किया राद होगी मैं आप से यह कहना चाहता हूँ कि आप से हम भीग नहीं मान रहे हैं केवल मजवार को परभासित कर दो लिशात पूरा या जाएगा केवल मार अतार माली पासी को परभासित कर दो और भारहों को भुका मिलने लेगी और पित्वी पर कोई शिर्वकार जात नहीं है और हमारी सारी संदिश की शिर्वकार को अगर परभासित कर दो तो प्रजापत्ती की अलावा कुछ और जातिया जो अलोहां को अभी उसमें जो है जाएगे मैंने विशंबनाजी से एक महिना पहले कहा था कि यह सत्रा जातियों के लोग अगर जागोंगे नहीं तो आप की सक्ति छीर हो जाएगी इन्होंने बचन दिया था कि बाबु जी हम लोग इकर्थे हो करके जो है बहुत जल्दी इसको करेंगे मुझे खुसी है कि इन्होंने किया है आप से अब कहना चाहता हूँ हेज कि आप बहुत नारा दे रहा है है मोट है मोट हमकर और्लिया उस पर तो मैं तिपणिнд नहीं कर सकता जोगी तो अगर्डू को थिए है यहाज़ दैस नहीं कि देन औं बाल लेए मैं उनका भी चैस लीवा जा तो पता चले कि वो जोगी है कि भोगी है मैं कहना चाहता हूं कि मोदी जी यह 17 जातियां पहले से ही देश के भिन-भिन कोनों में और सुचिजात की सुधा पाती है दावे के साथ है हम तो मला हैं एही दिल्ली में हम सारी सुधा पाते हैं जालो मालो जल या जल केवट केवट मला अबिन्द चाही इनके नाम से हम बंगाल और आसाम के हर प्रदेशों में सुधा पाते हैं और आप जो है यहां के एक अग बस्ति के एक मला के बेटे राम चरितन निशात को आप ने टिकर दिया अंसुचिजात के साथिफिकेट पर दिल्ली के अंसुचिजात के अब नौजवान हमारा जो है मचली शाहर जालपूर से बिना पैसा खर्च किये फिर दंगे के चोट पर जीत कर चला है मैं आप से कहना चाहता हूँ शेत्यता समात करिये या परभासित करिये ऐसा अगर नहीं करेंगे तो मैं शेताओं ने देता हूँ कि है हमारे सत्रह जातियों कर लोगों इस उमर मैं मैं आप से अंदोर्ज करता हूँ कि आपको लगाई करने के जोट नहीं है डंडा तो मैं अपने दुस्मनों के लिए लिया हूँ अभी पैड़र चल सकता हूँ लेकिन हमें लगाई नहीं करनी है अरे जिसको चाहो उसे राजा बना दो जिसको चाहो उसको भिखारी बना दो यह ओज का जमाना है यह बूलत का जमाना नहीं है अगर आप तयार हो तो जोगी जी मोदी जी से कहना चाहता हूँ कि अगर कुछ है इन लोगों के लाद तुम भी लेना चाहते हो तो इनका अरेक्षन 17 जात्यों का कर दो कि अगर परभासित कर तो इनको सुवधा दे जो वरना 2022 वरना 2022 से आते आते हमारा नोजवान जो है बोख्ला गया है आयं मोदी जी ये जो भीर देख रहे हैं आप आ रहा होगा आप जहा बैठे हैं ये हमारे समाज के पूरे लोग नहीं आए हैं ये चूने हुए प्रतनीब हैं ये प्रतनीब आरे हैं यह भर्म मत करियेगा कि लो पुहाद प्रजापति मला राजभौराज के सारे लोग आ गए हैं अरे जिस दिन सारे लोग इहां आ जाएंगे वो भिशंबर शंगलार्माजी देयराम और राजभर जी लोगों मैं एरान करता हूं कि दिल्ली की किसी कोने में जगह बैठने की न मैं बुजुर्ग के नाते तुम से रिवेदन कराव मोदी जी कि चाहते हो कि तुमें भी कुछ हिस्सा हमारे समाज के लोग दे तो तुम जैसे दस परसेंट लोगों को दे दिया उसी दरह जितनी आबादी है हमारी जात्की सारे तेरे परसेंट तो उन्नाइस से एक्तिस की जन्गर्ना के उसार हम केवत लोग हैं और राजभर भाई हैं प्रजापती भाई हैं यह समिलाकर पचीज परसेंट से कम नहीं होंगे तुम पचीज मत दो तुम 15 परसेंट हम लोगों को दे दो हम तुम्हें बदाई देंगे और नहीं तो तुम्हें जो है जमीन से लेकर आकास तक तुम्हारी निंदा करेंगे और 2022 में तुम्हें बता देंगे कि सत्त जातियों का जो समू है तुम्हें एक ओट नहीं देगा यह आप यहां से भी पढ़ करके जाएं दूसरी बात यह कहूंगा विशंबर जी आप से कहूंगा संगलालमाजी से कहूंगा दयाराम से कहूंगा समू बैठा करके कैसे इनको ओट दिया जाए और क्यों इनको ओट न दिया जाए ऐसी मीटगे हर जिले में दरवाईए और हम लोगों को भी उलाईए जब तक हर जिले में मीटगे तो तीरों समाज के लोग मिलकर नहीं हम तीर ही कर रहे हैं विसे सकत है हम मिलकर नहीं करेंगे तब तक गाउं में बैठेग लोगों के जो ओड देते हैं उनके अंदर जागर नहीं आएगा और जब जागर नहीं आएगा तो दिल्ली में आप लाख चिल लाते नहीं जाओगे आपको जो है आपकी बात नहीं मानी इसलिए गाव में जो है आप मीटिंग जिले में करिये हमको भी बुलाइए राम रती भीजी अवीज चल रहा है इनको बुलाइए और सारे लोगों को समझाइए कि अगर मोदी कर देते हैं तो नरम पर जाएए नहीं करते हैं तो इतना गरम हो जाएए कि 2022 में ही पलता पलत द कि जब तक दिल्वी में आपके लोगों का हिस्चेदारी सरकार में नहीं होगी तब तक आप बर जाएगे तट जाएगे लेकिन आपको आलक्षान नहीं मिलेगा जब तक अधरेश से लेकर हमारी सब्सक्राइए अगर कि इस दिन हो जाएगी उसी दिन दावे के साथ कहता ह हूं कि यह समस्ता हर हो जाएगी इनी सब्सक्राइब के साथ मैं आप से विजा लेता हूं जै जै हिंद जै